आइए दोस्तों, आज हम आपको कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताएंगे, जो कि ये हम कपड़े लेके आते हैं और ये रेडीमेड स्टाइल में होते हैं कपड़े, ये थोड़े से ये सिले हुए होते हैं। ये देखिए जैसे ये पाइपिंग इसमें लगी है, ये इनकी लंबाई भी थोड़ी ज़्यादा होती है, किसी की कम होती है तो वो तो चल जाती है, किसी की ज़्यादा होती है तो ये दिक्कत हो जाती है कि किस तरीके से ये छोटा करेंगे। तो देखिए इसमें तो एक ऑप्शन है कि ये जो बॉर्डर है इसको हम खोल के ऊपर कर देंगे तो लंबाई छोटी हो जाएगी। और ये देखिए जैसे ये लेस वगैरह है, इसको खोल के किस तरीके से यूज करेंगे, ये हम सारा कुछ आपको इसमें बताएंगे। क्योंकि ये चीज़ें जो होती हैं ना, क्योंकि अक्सर ज़्यादातर सूट आजकल यही वाले आ रहे हैं, तो इन चीज़ों में कई बार ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होता है, तो यहाँ से गला काट देंगे, कुछ भी कर देंगे। तो देखिए इसको किस तरीके से सही तरीके से बनाया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। तो ये देखिए, ये मैंने नाप इस तरीके से ये ले लिया है, क्योंकि ये मेरे पास सूट का नाप आया था। साढ़े अड़तीस इंच लंबाई है इसकी कमीज़ की, और ये आधा आधा नाप है, साढ़े बीस इंच, उन्नीस इंच कमर है इसकी, और साढ़े इक्कीस इंच हिप है, सत्रह इंच बाजू है, साढ़े दस इंच मोरी है, और ये अट्ठारह इंच चाक है इसके नीचे से, और बाईस इंच घेरा है। ये कमीज़ है तो कमीज़ के जो चाक नापे जाते हैं वो नीचे से ही नापे जाते हैं। पाँच इंच बैक गला है, साढ़े छः इंच फ्रंट गला है, और साढ़े चौदह इंच इसका तीरा तैयार है। तो देखिए इसको हम इस तरीके से रख लेते हैं अपने सामने। और ये देखिए ये इसमें ये सेंटून है, ये लगाएंगे, क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है ये आती है वहीं से ही, तो इसमें लगाने से ये होता है कि ये जॉर्जेट होती है ना, तो अगर सेंटून लगाएंगे ये तो इसके अंदर थोड़ी सी शाइनिंग रहती है। इसमें अगर कॉटन का अस्तर लगा देंगे तो वो अच्छा नहीं लगता है। अब ये देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसको हटा देते हैं, इसको तो खोलना ही है। अब ये देखिए जैसे ये हमारे पास में जो अस्तर है इसको हमने पहले ही प्रेस लगा के अच्छी तरीके से रख लिया है। तो ये देखिए इसको हम इस तरीके से, क्योंकि ये सीधे में नहीं लग पाता है क्योंकि इसकी लंबाई सूट की कम है, तो ये तो लग जाएगा नहीं। अक्सर जब बयालीस तैंतालीस इंच अगर अस्तर वो होती है लंबाई, तो इसमें देखिए इसकी लंबाई आ रही है आपकी साढ़े अड़तीस इंच, तो इसमें तो सीधे में लग जाएगा, नहीं तो ज़्यादातर जो है वो आड़े में ही लगाना पड़ता है, क्योंकि हम दुकान पे लगाते हैं अक्सर तो ये देखते रहते हैं, क्योंकि कपड़ा ये दो मीटर से ज़्यादा नहीं देते, कई बार तो डेढ़ मीटर ही दे देते हैं। ये देखिए जैसे ये मैंने प्रेस लगा ली है, तो इसका घेरा जो है सूट का वो बाईस इंच है। तो देखिए इस तरीके से ये बाईस इंच और ये डेढ़ इंच, तो साढ़े बारह इंच ये निशान हो जाएगा और साढ़े बारह इंच का इधर निशान आ जाएगा। अब ये देखिए इसको इस तरीके से एक पल्ले को पकड़ेंगे ऐसे और इसको इस तरीके से देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे।
क्योंकि आज मैंने ये सोचा क्योंकि ये मेरे पास सूट आ गया था तो मैंने लाओ मैं ये बता दूं आपको, क्योंकि अक्सर क्या होता है ना कि कई बार सूट हम बनाते तो हैं तो उसमें थोड़ी बहुत कमी हो जाती है कि किस तरीके से काटें या नहीं काटें। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को पता ही होता है, फिर भी मैंने सोचा कि लाओ मैं ये बताऊं कि मेरा भाई अगर तरीका अच्छा लगता है तो मेरे तरीके से भी आप लोग बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए साढ़े अड़तीस इंच इसकी लंबाई है, तो हम साढ़े अड़तीस पे ही अस्तर पे निशान लगाएंगे। और आर्मोल लेंथ जो रखेंगे इसकी हम सात इंच रखेंगे और कमर जो रखेंगे इसकी साढ़े चौदह पे, तो पंद्रह पे निशान लगा लेंगे। अब ये देखिए जैसे हमने नीचे से चाक नापे हैं इसके अठारह इंच, तो साढ़े अड़तीस इंच को देखिए इस तरीके से नापा जाएगा। आधा इंच ऊपर मार्जिन हो गया तो उनतालीस पे इस तरीके से इंची टैप को घुमा के रख देंगे। और ये देखिए इस तरीके से आप ये साढ़े अठारह इंच नीचे से ये आपके चाक का निशान आ जाएगा। ये देखिए अब इसको इस तरीके से, ये कमर का, ये आर्मोल का और ये तीरे का ये निशान। अब इस तरीके से ये, अब ये देखिए जो नाप है हमारा उसको हम इस तरीके से देखिए तीरा जो है इसका छोटा, जितना हमने नापा था उतना ही हम काटेंगे। साढ़े चौदह इंच है तो साढ़े चौदह ही काटेंगे। क्यों? क्योंकि इसका बैक का गला जो है ना वो छोटा है साइज के हिसाब से। और इसको हम तीन इंच ब्रॉड रखेंगे। साढ़े बीस इंच चेस्ट है तो सवा दस इंच हो गया ये। और कमर उन्नीस इंच है तो उन्नीस का हो गया साढ़े नौ। और हिप है इसकी साढ़े इक्कीस इंच तो पौने ग्यारह इंच। और घेरा है इसका बाईस इंच तो ग्यारह इंच। ये देखिए इस तरीके से ये निशान लगाएंगे। और ये सेफ फट्टी से, क्योंकि ये थोड़ा हाई साइज जो है ना बड़ा है तो इसको इस तरीके से ये गुलाई दे देंगे हिप पे से। तो ये आपका ये हिप पे कई बार जैसे हम सीधी फट्टी से लगा देते हैं तो फंसने की शिकायत आ जाती है, इसमें इस तरीके से लगाएंगे तो ये शिकायत नहीं आएगी आपकी। इसको हल्का सा ऐसे करके आधा इंच के करीब डाउन कर देंगे, क्योंकि इसमें गला थोड़ा छोटा है इस तरीके से, क्योंकि ये कमीज का नाप लिया है हमने तो ये अंदाज से ही हम इसको डाउन कर रहे हैं। और अगर ये हम वैसे करके नाप लेते तो हम बता देते आपको कि कितना इसको डाउन करना है। ये कंधी अब ये देखिए इस तरीके से काटेंगे इसको।
ये मार्जिन आप अपने हिसाब से रख लेंगे। मैंने इसमें करीब पौने दो इंच का मार्जिन इसलिए रखा है कि अगर बाई चांस लूज टाइट करना पड़े, क्योंकि ये फिर चीज़ ऐसी होती है ना कि एक बार बन जाती है तो बार बार नहीं बनाई जाती है, क्योंकि ये कपड़े पार्टी वेयर कपड़े होते हैं, तो इसलिए इनमें मार्जिन ज़रा थोड़ा एक्स्ट्रा करके रख दें। जो घर में कॉटन वूटन के सूट होते हैं उनको तो थोड़ा सा कम भी रख देंगे तो भी चल जाएगा। ये देखिए जैसे ये हमने फ्रंट काट लिया, अब इसको इस तरीके से घुमा देंगे क्योंकि इसमें कपड़ा काफ़ी ज़्यादा है, जो हमारी लंबाई चाहिए थी वो आराम से आ जाएगी, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस तरीके से देखिए ये बैक में इसी तरीके से ये पूरी ये बिछा के और सेम जैसे मैंने अभी फ्रंट काटा है इसी तरीके से बैक काट के फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मैंने बैक फ्रंट दोनों इस तरीके से काट लिए हैं। अब इसको मैं देखिए इस तरीके से रख देता हूँ और ये जो है देखिए इसके अंदर यहाँ पे एक सिलाई लगी होती है, ये कच्ची सिलाई है, इसको अगर ऐसे पकड़ के खींचेंगे आप ना तो कई बार ऐसा होता है कि फट जाता है ये, ज़ोर ज़्यादा लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो एक कैंची से इससे इस तरीके से ये थोड़े से धागे ये काट ले इस तरीके से, देखिए ये आराम से फिर खुल जाएगा, क्योंकि बड़ी सिलाई होती है, क्योंकि कई उसमें होता है कि छोटी सिलाई होती है तो उनको छोटी सिलाइयों को जो है आप ना खींचें। देखिए इस तरीके से ये, क्योंकि जहाँ पे ये सिलाई इसकी ज्वाइंट होता है ना, ये इसको इस तरीके से कट लगा लें, अगर कट लगा लेंगे ना तो सिलाई आराम से आपकी खुल जाएगी। ये देखिए ऐसे करके, और आप उसको ऐसे करके जोर लगाते रहेंगे तो कई बार ऐसा होता है ये फट जाता है। ये देखिए जैसे ये बैक और ये बाजू, इसको मैं एक साइड से रख देता हूँ। ये जो फ्रंट है देखिए, मेन जो होता है हमारा ये फ्रंट में ही सारा कुछ होता है, क्योंकि बैक तो हमारी छोटी बड़ी हो जाती है। अब जैसे इसकी लंबाई जो है हमें सूट की अड़तीस इंच है और इसकी लंबाई जो है देखिए कितनी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी लंबाई देखिए ये सैंतालीस इंच है, इतनी अड़तीस इंच लंबाई है। अब कई बार ये होता है कि हम इसको कैसे करके छोटा करें, नीचे से काट दें कि यहाँ से गले को काट दें, तो गला हमें बिल्कुल कुछ नहीं छेड़ना है। ये देखिए ये जो नीचे वाला ये पल्ला है जो हमने ये बॉर्डर लगा रखा है, इसको भी देखिए इस तरीके से खोलेंगे ये ये देखिए ऐसे करके, क्योंकि ये थोड़ी सी सिलाई बड़ी है तो इसको आप आराम से इस तरीके से अगर खींचेंगे तो ये खुल जाएगी आपकी। ये देखिए ऐसे करके। अब ये जो है जो हमने ये इस पे जो बॉर्डर लगा हुआ है ये इसको यहाँ से इस तरीके से देखिए उतार देना है। इस चीज़ का खास तरीके से ध्यान रखें, अगर सिलाई आपकी बड़ी है तो ही इस तरीके से खोलें, नहीं तो फिर इसको आपको आराम से बैठ के खोलना पड़ेगा। ये देखिए अब ये जैसे बॉर्डर हमारा ये हट गया। अब इसको हम देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसको सीधा ही रखेंगे पल्ले को इस तरीके से और इसका ये सेंटर बनाएंगे। देखिए ये देखिए ऐसे करके, और ये जो कढ़ाई है जितना भी आपका ये आ रहा है तो इसका बिल्कुल सेंटर ऐसे बना लें। ये देखिए ऐसे करके, अब जितना भी है इसको एकदम बराबर देख लें, कहीं से ऐसा ना हो कि ऊपर नीचे थोड़ा हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। अब ये देखिए जैसे ये हो गया। अब हमारा गला जो है वो साढ़े छः इंच है, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, गले का निशान लगाना है, आधा इंच मार्जिन और साढ़े छः इंच गला, तो ये सात इंच इस तरीके से ये हम इतना रखेंगे। अब ये देखिए जो हमने ये अस्तर काट रखा है इसका, ये देखिए ये फ्रंट वाला, इसको हम ऐसे करके उठाएंगे और यहाँ से देख लेंगे ये बराबर, क्योंकि इसमें गला जो है ना ज़्यादा ब्रॉड नहीं है। कई सूट ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर गला भी बहुत ज़्यादा ब्रॉड होता है तो और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। और गले बनाने के कई तरीके होते हैं, सबका अपना अपना एक एक अलग तरीका होता है और ये बहुत सारी तरीक़ों से ये बनता है। अब ये देखिए जैसे ये हो गया। अब इसमें जो बॉर्डर है हमारा, बॉर्डर के अंदर देखिए एक चीज़ ये है कि ये जो नीचे है ना ये प्लेन है। अगर आपको ये लगाना ही है तो आपको लंबाई यहाँ से लेके चलना पड़ेगी। अगर आप सोच रहे हैं कि मतलब आपको बता दिया कि हमारे यही बॉर्डर लगा देना, ये निकाल देना, तो आप इसको इस तरीके से देखिए ऐसे करके रख लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये लंबाई आपकी आ गई यहाँ से, तो ये बॉर्डर इस पर चिपक जाएगा। नहीं तो आपको इसको लटका के ही लगाना पड़ेगा ऐसे करके, फिर आपको इसकी लंबाई देखना पड़ेगी। सबसे आसान तरीका आपको बता रहा हूँ मैं। जैसे आपने ऐसे करके रख लिया ये, और आपको नहीं समझ आ रहा है कि लंबाई हमारी कितनी कैसे करके काटें, तो आप इस तरीके से बॉर्डर रखें जैसे मैंने रखा ये। अब ये इंची टेप रख लें ऐसे करके, और ये देखिए ये इस तरीके से साढ़े अड़तीस इंच लंबाई है, तो ये हमारी यहाँ पे तैयार आ रही है, ठीक है। अब ये इसको फिर हम यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे इस तरीके से, जो ये मैन कपड़ा है इस तरीके से, क्योंकि हमें ये बॉर्डर जो है यहाँ से सिलाई लगा के इसको लटका देना है। ये देखिए इस तरीके से, ये सबसे आसान तरीका है कि आपका बॉर्डर कितना चौड़ा है कितना चौड़ा नहीं है उससे कोई मतलब नहीं है। आप इससे ऐसे रख के, अब ये देखिए हम उस बॉर्डर को यहाँ से यहाँ पे लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए अब मैं इसको इस तरीके से देखिए काट लूँगा। ये देखिए, क्योंकि कई बार बॉर्डर यही दिक्कत हो जाती है कि कितना चौड़ा बॉर्डर है, कई बार नापने में हो जाता है मिस्टेक हो जाती है कि भाई एक आध इंच लंबा कट गया है तो तो सही हो जाएगा, अगर छोटा कट गया तो दिक्कत हो जाएगी। अब ये देखिए जैसे अब हमारा ये यहाँ से है, हम इसको इतना काट देंगे, एक दो इंच एक्स्ट्रा लेके इसलिए चलें कि कभी भी अगर भविष्य में अगर लंबाई बढ़ाना पड़ जाए तो आप बढ़ा लें। ये देखिए इस तरीके से ये हमारे ये फ्रंट की पूरी कटिंग इस तरीके से हो गई है। अब ये हम कट लगा लेंगे और ये बॉर्डर इसमें हम रख देंगे, ठीक है। अब इसी तरीके से हम इसकी बैक बिल्कुल कंप्लीट काट लेंगे और बाजू भी हम काट लेंगे। उसके बाद को मैं इसको हम किस तरीके से बनाएंगे वो आपको बताएंगे। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमने क्या करना था, इसके निशान हमने ये देखिए इस तरीके से ये उठा लिए। और ये एक चीज़ और है, इसके अंदर जो ये गला है, गला ये दो तीन तरीके से बनता है। एक गला ऐसे भी बनता है जैसे कि गुम गला बनाते हैं ना, जिसको पलट देते हैं अंदर ही। मैं देखो ये आपको आज यही बताऊंगा कि इसको अगर आपके पास पेस्टिंग नहीं है, आप ये कच्चा भी नहीं करना चाहते हैं, इसको गुम करना चाहते हैं, तो किस तरीके से आप इसको करेंगे। तो ये देखिए जैसे इसको इस तरीके से रखेंगे हम, ये देखिए बिल्कुल इसको परफेक्ट बिठा के रख लेंगे, गला जितना हमारा है ये, ठीक है। इस तरीके से बिठा के या तो कैंची से इस तरीके से काट लें एक पैर, या पहले निशान लगा लें। मैं इस तरीके से देखिए काट ले रहा हूँ ये। अब ये काटने के बाद में देखिए इसको हम इस तरीके से खोलेंगे और खोलने के बाद में देखिए इसको ऐसे करके जिधर ये निशान है इस साइड से देखिए, अब जैसे ये इसको हम ऐसे करके रख के यहाँ से कट लगा के इसको ऐसे करके पलटें या इस तरीके से पलटें, हम इसको ऐसे नहीं पलटेंगे। देखिए अब इसको हम इस तरीके से रखेंगे, ये जो पल्ला है ऐसे करके, ये देखिए इसको ऐसे करके रखेंगे, ये देखिए ऐसे इस तरीके से इसको ऐसे रखेंगे। और ये देखिए इसमें पेस्टिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये आपकी सिलाई भी बिल्कुल गुम हो जाएगी, कोई एक भी कचरा नहीं निकलेगा आपका यहाँ से। देखिए इस तरीके से इसको, ये देखिए ऐसे करके। ये दो तीन चीज़ें मैंने आपको बतानी थी कि ये गला किस तरीके से पलटते हैं और इसकी लंबाई उम्बाई किस तरीके से छोटी करते हैं, इसलिए मैंने सोचा लाओ इस पे मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा, ताकि आप लोगों के साथ भी मेरी इस मैं बता भी दूंगा और ये मेरा काम भी हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए जैसे ये लग गया है, अब इसको आप इस तरीके से देखिए ये पलटेंगे, ये ये आपका बिल्कुल गुम एकदम हो गया। कहीं से कोई ज़रूरत नहीं है आपको पेपर पेस्टिंग लाने की या कुछ लगाने की, कुछ ऐसा नहीं है, नया तुरपाई करने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है। अब इसमें बस एक काम ज़रूर करना है, जो ये आपने जो लगाया है ये इसमें हल्के हल्के इस तरीके से कट लगा देंगे, ताकि ये कपड़ा जो थोड़ा होता है ना, यहाँ से अब ये कट लगा दिए तो ये बैठ जाएगा। देखिए अब ये इस तरीके से इसको हल्का सा ऐसे करके हाथ से ऐसे करके सेट कर देंगे ये।
और सेट करने के बाद में देखिए, अब अगर आपको एक ही सिलाई रखनी है तो एक ही सिलाई रख लें, नहीं तो मैं ये दो सिलाइयाँ इस तरीके से लगाता हूँ। एक सिलाई यहाँ पे लगा दी और एक सिलाई बिल्कुल इसके, क्योंकि कढ़ाई होती है तो उस पर हटा के लगा दी हल्की सी। उससे क्या है कि जो कपड़ा जो अंदर का है ना वो बिल्कुल एकदम प्रॉपर बैठ जाएगा और आपकी सिलाई पता भी नहीं चलेगी कि आपने कहाँ पे और कैसे लगाई है। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये अब आपका गला एकदम बैठ गया है। इसको हल्की सी प्रेस लगा के बिल्कुल बिठा देंगे। अब इसको मैं देखिए इस तरीके से यहाँ पे कच्चा कर लेता हूँ ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये हल्का सा इस तरीके से, ये साटन होती है ना, थोड़ा इधर उधर फिसल जाता है। ये देखिए ऐसे करके। अभी मैंने नीचे का बॉर्डर नहीं लगाया है इसका, क्योंकि पहले मैं इसको बॉर्डर से ऊपर जहाँ पे मुझे लगाना है उसको कच्चा कर लूँगा। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये मैंने यहाँ से इसको ऐसे करके उतार दूँगा, क्योंकि यहाँ पे मेरा ये निशान लगा हुआ है, यहाँ से मुझे इसका बॉर्डर लगाना है। तो इसी तरीके से मैं ये दूसरी तरफ भी कच्चा कर लूँगा, उसके बाद बॉर्डर लगा के और बैक भी कच्ची कर लूँगा इसी तरीके से। फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसको मैंने देखिए हल्का सा प्रेस लगा के अच्छी तरीके से ये बिठा दिया है। तो गला देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से बैठ गया है। और ये मैंने बॉर्डर भी देखिए ये लगा लिया नीचे इस तरीके से। और इसी तरीके से ये मैंने इसकी बैक भी बिल्कुल ये जमा दी थी और उसके बाद बनाने के बाद में इसको बैक गला बना लिया है। अब ये देखिए इसकी मैं ये कंधी जोड़ूंगा, ये देखिए ऐसे करके इसको इस तरीके से रख के, और यहाँ पे देखिए ये बराबर आ रहा है, ये देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे करके ये सिंगल सिलाई लग गई। अब इसको मैं इस तरीके से देखिए ये डबल सिलाई लगा दूंगा और इसको इस तरीके से यहाँ से पक्की लब कर देंगे। ये देखिए ऐसे, हम यहाँ पे इंटरलॉक कर लेंगे। ये देखिए इसको ऐसे पलट देंगे। अब ये देखिए जो हमने ये निशान लगा रखा है चेस्ट और कमर का, अब हम इसको देखिए साइड जोड़ेंगे क्योंकि इसकी बाजू जो है हम गोल चढ़ाएंगे। तो इस तरीके से देखिए इसको पहले एक बार देख लें कि ये बराबर है ऐसे करके, और ये यहाँ से इस तरीके से देखिए ये सिलाई लगाएंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये कट दोनों बराबर आ रहे हैं इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से ये पक्का कर देंगे। अब ये पक्का करने के बाद में एक सिलाई और लगा लूँगा मैं एक्स्ट्रा, और इसी तरीके से सेम इधर जोड़ूंगा मैं दूसरी वाली साइड, और उसके बाद में हम बाजू किस तरीके से बनाएंगे फिर चढ़ाएंगे वो आपको बताएंगे। ये देखिए ये मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है और ये एक एक पैर की मैंने लूज टाइट की भी लगा दी है। अब ये देखिए ये बाजू है, तो बाजू देखिए अब जैसे ये बनाते हैं हम तो ये हल्की होती है, ये जॉर्जेट में होती है। तो हमने इसमें क्या करना है, इसमें एक इस तरीके से बाजू लगानी है, आधी बाजू। तो ये अस्तर हमने काट लिया है, तो देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए अब ये बाजू हम ऐसे करके एक उठाएंगे और उसके बाद में इस बाजू को हम देखिए इसके ऊपर ऐसे करके रखेंगे। ये बीच सेंटर है, इसको मिला लेंगे ऐसे करके, ऐसे करके। देखिए इधर जितना भी निकलता है निकल जाने दें। इस तरीके से बाजू ये लगाने से दो तीन फ़ायदे होते हैं, जिसमें एक फ़ायदा तो यही है कि आप इंटरलॉक करेंगे तो उसमें वाइट नज़र नहीं आएगा, और फिर यहाँ से थोड़ा सा आर्मोल से थोड़ी सी मजबूत भी हो जाती है और अंडर आर्म भी नहीं दिखता है। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इसी तरीके से मैं ये दूसरी वाली बाजू भी लगा लूँगा और इसको इस तरीके से ज्वाइंट करके इसकी बाजू चढ़ा के आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फाइनल लुक है। ये इस तरीके से देखिए, ये पास में लाके इधर दिखाइए, ये देखिए ये गला है, देखिए कितनी फिनिशिंग से बैठा हुआ है। तो इसको देखिए मैंने इस तरीके से ये लगाया था। आप इसको बिना उसके पेपर पेस्टिंग के और बिना तुरपाई के देखिए इस तरीके से आप फिनिशिंग से लगा सकते हैं। मेरा मेन मकसद यही था कि गला और इसकी लंबाई किस तरीके से हम ये साइड करेंगे, तो मैंने इसलिए आपको पूरी वीडियो ही बना के दिखा दी है। और ये देखिए जैसे बाजू में मैंने ये अस्तर लगाया है इतना, तो ये इसलिए लगाया है कि यहाँ पे थोड़ा सा ये खिंचता है ना, तो बारीक कपड़ा होता है तो मजबूत रहेगा, निकलेगा नहीं। और ये कपड़ा बारीक होता है तो इंटरलॉक करो तो वो भी नज़र आता है। तो ये दो तीन चीज़ें ऐसी हैं कि इसमें एकदम अच्छी तरीके से कवर हो जाएंगी। तो ये देखिए आप इस तरीके से आपके पास सूट हो कोई भी, तो आप इस तरीके से अपना ये गला बना सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप चाहें तो ये बाजू में भी ये कपड़ा लगा लें, तो उससे थोड़ी सी मजबूताई भी आएगी और फिनिशिंग भी थोड़ी अच्छी आ जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.